दोस्तों, जब से इनकम टैक्स की रेंज पाँच लाख से ऊपर हुई है, तब से मेरे कई दोस्तों ने कहना शुरू कर दिया है कि अब तो हम टैक्स की रेंज से बाहर हो गए हैं और अब हमें LIC की जरूरत ही नहीं है। ऐसे लोगों को मैं कहना चाहता हूं कि धन्यवाद सर, आपने हमें सच्चाई बताई कि आप इनकम टैक्स के दायरे से बाहर हो गए हैं, अब आप टैक्स के दायरे में नहीं आते हैं, इसलिए आप इंश्योरेंस POLICY नहीं लेना चाहते। अच्छा है कि आपको इनकम टैक्स नहीं लेता, लेकिन मैं तो भगवान से प्रार्थना करता हूं कि आपकी इनकम बढ़ जाए और आपको भी टैक्स भरना पड़े। इनकम टैक्स भरना कोई बुरी बात थोड़ी है। इनकम टैक्स देने लायक होंगे तभी तो आपको टैक्स लगेगा। लेकिन सर, एक बात समझ नहीं आती कि लोग इंश्योरेंस को इनकम टैक्स से क्यों जोड़कर देखते हैं। लोगों को इंश्योरेंस का मतलब ही नहीं पता है, वो इसे समझ ही नहीं पाते कि इंश्योरेंस का महत्व क्या है। इंश्योरेंस का तो इतना ज्यादा महत्व है कि भारत जैसे देशों को छोड़कर दुनिया के हर देश में यह जरूरी है। कई देशों तो ऐसे हैं जहां बिना स्वास्थ्य बीमे के या जीवन बीमे के आप प्रवेश ही नहीं कर सकते। यह भी एक विडंबना है कि ऐसे देश जहां लोगों की पर कैपिटल इनकम अधिक है, वहां इंश्योरेंस जरूरी है, और जो विकासशील देश हैं जहां पर पर कैपिटल इनकम कम है, वहां लगता है कि इंश्योरेंस का महत्व ही नहीं। लोग इंश्योरेंस के प्रति इतने जागरूक भी नहीं हैं कि स्वयं आकर इंश्योरेंस करवाएं। सर, हमारे देश में गाड़ियों का इंश्योरेंस करना आवश्यक है, चाहे वह मोटरसाइकिल है, चाहे वह कार है, चाहे वह किसी भी श्रेणी की गाड़ी हो। लेकिन जो व्यक्ति स्वयं कार चलाता है या कई ख-, कारें खरीदने की क्षमता रखता है, उसका इंश्योरेंस कहीं भी जरूरी नहीं है। बिना इंश्योरेंस की गाड़ियां पकड़ी जाती हैं तो जुर्माना भरना पड़ता है, लेकिन अगर हम बिना इंश्योरेंस के चले जाते हैं तो कोई जुर्माना ही नहीं होता है। इंश्योरेंस का मतलब अपने जीवन की कीमत उन लोगों को समर्पित करना है जो आप पर निर्भर करते हैं। अभी मैं जो कुछ अपने घर में अपने आश्रितों को दे रहा हूं, वह मेरे मरने के बाद भी मेरे परिवार को या जो मेरे ऊपर निर्भर लोग हैं उनको मिलता रहे। यही मेरे जीवन का मूल्य है। इंश्योरेंस तो अपनी सामाजिक और परिवार के प्रति जवाबदेही को पूरा करने का साधन है।
सर, हम सभी अपनी जन्म तिथि जो जानते हैं, लेकिन मृत्यु की तिथि हम नहीं जानते हैं, इसीलिए हम मरने की बात तो सोचते भी नहीं हैं। मैं कहता हूं कि जब इस जवाबदेही को आप समझें और जल्द से जल्द इसे पूरा कर लें। इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए अगर कुछ कठिनाइयां भी सामने आए तो उनका मुकाबला करके अपने जीवन को सुरक्षित करना चाहिए। अगर हमने इसे पूरा नहीं किया और चले गए तो जो हमारे आश्रित हैं उनका क्या होगा? इसलिए सर, कभी भी इंश्योरेंस को टैक्स से जोड़कर ना देखें। यह आपकी व्यक्तिगत सोच का निर्णय होना चाहिए। आप अपने जीवन की कीमत अपने आश्रितों को दें या ना दें। आप इंश्योरेंस को अन्य फायदों पर भी इसके गौर करें इंश्योरेंस के, जैसे इसमें फोर्स सेविंग होती है, यानी कि आपको सेविंग जबरदस्ती करनी ही पड़ती है, जिसके कारण आपका पैसा भी बच पाता है। और इसमें रिस्क कवरेज भी होता है कि आपके ना रहने पर आपके परिवार को इंश्योरेंस के पैसे मिलते हैं और साथ में डबल एक्सीडेंट बेनिफिट का कवरेज भी मिलता है, यानी कि एक्सीडेंट में अगर डेथ होती है तो इंश्योरेंस का डबल पैसा मिलता है परिवार वालों को। और इसमें जो आपको रिटर्न मिलती है उसमें कोई भी टीडीएस नहीं कटता है और आपको टैक्स में भी रिबेट मिलती है। तो सर, इसलिए सिर्फ इनकम टैक्स में मिलने वाली छूट के लिए ही इंश्योरेंस नहीं करवाना चाहिए। एक बात और, आज जिस प्रीमियम दर पर आपका इंश्योरेंस हो जाएगा वह अगले साल नहीं हो पाएगा। अगले साल आपका रेट ज़्यादा होगा, आपको प्रीमियम थोड़ा ज़्यादा लगेगा, इसलिए आप अभी से इंश्योरेंस कराएं। इसी प्रकार से प्रीमियम की जो दर है वो हर साल बढ़ती ही जाएगी। जितना आप लेट इंश्योरेंस कराएंगे उतना आपको प्रीमियम ज़्यादा लगेगा। तो जितना जल्दी हो सके आप कम उम्र में ही अपना इंश्योरेंस करवा लें। तो मित्रों, मैं समझता हूं कि अब आप इंश्योरेंस के महत्व को समझ चुके होंगे कि इंश्योरेंस इसलिए नहीं होता कि टैक्स के पैसे बचाए जाएं, बल्कि इंश्योरेंस इसलिए होता है कि आपकी अनुपस्थिति में आपके परिवार को कोई दिक्कत ना आए। और LIC POLICY होती है आपकी जिंदगी के साथ भी और जिंदगी के बाद भी। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।